Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और एक नया अपडेट निकल के आ रहा है निमी की तरफ से। क्या है वो अपडेट, सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अब देखिए, यहाँ पर निमी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आते हैं और यहाँ पर आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको एक अपडेट मिलेगा, ठीक है, इस तरीके का। यहाँ पे आपको दिखेगा ADIT यानी कि advance diploma vocational on IT networking and cloud 2022 session. Course registration will be open by छः चार दो हज़ार बाईस, यानी कि 6 अप्रैल से यहाँ पर इस कोर्स में रजिस्ट्रेशन हो जाएंगे। तो अभी इसका डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन इसका जो शॉर्ट नोटिस है वो आ चुका है कि कौन-कौन इस कोर्स को कर सकता है। और यहाँ पर यह भी कहा गया कि इस कोर्स को करते समय आपको कुछ स्टाइपेंड भी मिलेगा, ठीक है, कुछ स्टाइपेंड यानी कि कुछ पैसे भी आपको इस कोर्स को करने पर मिलेंगे, ठीक है, ऐसा शॉर्ट नोटिस में लिखा गया है। बाकी जब कल डिटेल नोटिस आएगा तो कल मैं वीडियो के माध्यम से डिटेल्ड जो चीज़ें हैं उसको डिस्कस करूंगा। लेकिन आज अभी जो शॉर्ट नोटिस आया उसको हम लोग देख लेते हैं कि ये कोर्स क्या है, ठीक है, ये जो ADIT advance diploma vocational and IT है, कितने ईयर का कोर्स है, कौन-कौन इसको कर सकता है, सारा कुछ इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए चलते हैं इसके शॉर्ट नोटिस की तरफ। देखिए, ये है नोटिस और director directorate general of training, ministry of skill development and entrepreneurship. और यहाँ पे साथ ही साथ IBM का लोगो लगा हुआ है, इसका मतलब ये ज्वाइंट वेंचर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं admission notice for advance diploma vocational, vocational in ITI networking and cloud. यहाँ पे आप देख सकते हैं the directorate general of training DGT and IBM, IBM एक कंपनी है India, are jointly conducted conducting the course two year, two year का ये कोर्स होने वाला है। Advance diploma vocational in ITI, IT networking and cloud NSQF level 6 in 24, ठीक है, यहाँ पे अगला देखिए in 24 national skill training institute NSTI या NSTIW, यानी कि ये जो कोर्स होने वाला है ये कहाँ पर कंडक्ट होने वाला है, जो NSTI college है, जहाँ से आप लोग CITS का कोर्स भी करते हैं, जिसे हम लोग NSTI college को नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बोलते हैं, वहाँ से ये कोर्स कंडक्ट कराया जाएगा। All over the India during the academic year 2022 to 24, यानी कि ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और इसका जो सेशन रहेगा वो कब से रहेगा, 2022 से 24 तक रहने वाला है, ठीक है, 2022 से 24 तक ये सेशन रहने वाला है। अब देखिए IBM stipend, यहाँ पे देखिए stipend is available for all the student. अभी यहाँ पे ये क्लियर नहीं है कितना स्टाइपेंड आपको मिलेगा, ठीक है, लेकिन IBM जो है, IBM जो DGT के साथ ही चला रहा है, वो आपको कुछ ना कुछ स्टाइपेंड भी प्रोवाइड करेगा, ऐसा यहाँ पर नोटिस में लिखा गया है। अब देखिए क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड, यानी कि आप अगर इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो कौन-कौन सी क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। तो देखिए टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट प्लस आपके पास ITI का NCVT certificate होना चाहिए 1 ईयर या 2 ईयर ट्रेड में।
with minimum 60% mark या first class. Candidate pursuing C T S in N S T I या I T I and awaiting for result can also apply. Simple short भाषा में समझ लीजिए, टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट हैं आप, साथ ही साथ आपने ITI कर रखा है एक साल का या दो साल का, आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप ITI अभी कर रहे हैं, लास्ट ईयर में हैं, रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि अपीयरिंग कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है? ट्वेल्थ अगर पास आउट है मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप टेंथ पास आउट हैं with three year diploma in recognised board and minimum sixty year mark first class in diploma, तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर किसी भी तरह का ब्रांच या ट्रेड मेंशन नहीं किया गया है, यानी कि सिंपल है, आपने किसी भी ब्रांच या ट्रेड से किया हो ITI या DIPLOMA, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्वेल्थ पास वालों को भी कहा गया अगर सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ पास आउट हैं तो वो अप्लाई कर पाएंगे। और देखिए any regular degree from recognised university with minimum sixty percent mark, अगर आपने कोई डिग्री भी कर रखा है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो देखिए ये एक तरह से स्किल कम जॉब मुझे लगता है होने वाला है। स्किल भी आपको सिखाई जाएगी, साथ ही साथ आपसे कुछ काम भी करवाया जाएगा और आपको उसका कुछ स्टाइपेंड भी, यानी कि कुछ पैसे भी आपको दिए जाएंगे। और ये सभी काम जो होंगे वो नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में होंगे, यानी कि एन एस टी आई में होंगे। अब देखिए यहाँ पर ऑनलाइन जो इसका रजिस्ट्रेशन है छः अप्रैल से शुरू हो रहा है, यानी कि कल से शुरू हो रहा है। और कल इसका अगर डिटेल एडवर्टाइजमेंट आ जाता है कि स्टाइपेंड कितना मिलेगा, साथ ही साथ सीटें वगैरह कितनी हैं, एंट्रेंस एग्जाम इसका क्या होगा, कैसे होगा, तो कल मैं इसका डिटेल वीडियो बनाऊंगा। अभी के लिए आप इतना करिए कि चैनल को Subscribe करके ज़रूर रखिए, ताकि कल डिटेल वीडियो मैं बनाऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 20 अप्रैल को बंद हो जाएगा और एंट्रेंस एग्जाम की डेट 28/4/2022 को होने वाली है, ठीक है। डाउनलोड इन्फॉर्मेशन वाउचर आप इस वेबसाइट से कर सकते हैं, जो कि अभी वेबसाइट मैंने आपको शुरू में दिखाई, लेकिन अभी इन्फॉर्मेशन वाउचर इस पर आया नहीं है, कल तक आ जाएगा। तो यहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं या मेरी वीडियो का वेट कर सकते हैं कि क्या इसमें चीज़ें होने वाली हैं। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं कोर्स करने के लिए, जो अभी खाली हैं, ठीक है, अपने टाइम की यूटिलाइज़ करना चाहते हैं, कोर्स करना चाहते हैं, तो उनके लिए है ये। बाकी ऐसे ही वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं, तो चैनल ने Subscribe किया तो चैनल Subscribe जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।